हिस्सा है और उसके बावजूद विगत जो है 30 वर्षों से यहाँ पे विकास के नाम पर चाहे सड़क, नाली, पानी, लाइट, किसी भी प्रकार का कोई कार्य नहीं हुआ।
5 किलोमीटर gorakhnath मंदिर है और 6 किलोमीटर रेलवे स्टेशन gorakhpur पड़ता है।
फिर भी विकास से इतना दूर कैसे?
तो विकास से हम लोग बहुत दूर हैं, जबकि हम लोगों के आगे के सारे एरिए जो हैं बहुत विकास से आगे हैं।
सालों से 10-15 सालों से जब से सरकार बनी है इनकी, तब से यहाँ पे समस्याएं उससे पहले से भी थी, अभी भी है और दिन प्रतिदिन कहीं ना कहीं दुर्घटनाएं होती रहती हैं। पहले की स्थिति में देखिए, जल जमाव में हमने तस्वीर ली है पहले की।
आप gorakhpur में हैं। जी हाँ, gorakhpur वही है जहां से पिछले 7 वर्षों से uttar pradesh के मुखिया आते हैं और ये शहर मुख्यमंत्री yogi adityanath का गृह जनपद है। लेकिन यूं तो gorakhpur में करोड़ों अरबों की सौगात दे दी जाती है, लेकिन विकास अगर ज़मीनी पटल पर बात करें तो एक तस्वीर gorakhpur के मोहल्ले से आ रही है। ये वार्ड संख्या 8 है और बगल में एक रोड बगल में जाएंगे तो वार्ड संख्या 54 है। यानी दोनों वार्ड की अगर हम इर्द गिर्द की स्थिति बात कर ले तो यहाँ पर ज़्यादातर वार्डों में आपको सड़कें नहीं नज़र आ जाएंगी। ऐसे ये सड़क है। अब यहाँ पर एक बार देख लीजिए कि किस तरीके से बरसात के दिनों में कितनी दुश्वारियाँ लोगों को झेलनी पड़ती होगी। और समस्याएं इतनी है कि लोग आज कहीं ना कहीं यहाँ से एक सूबे की मुखिया तक आवाज़ पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। इनका नाम जान लेते हैं, समस्या जान लेते हैं, क्या कुछ समस्या है और कितने वर्षों से यहाँ पर बनी हुई।
समस्या पिछले 30 वर्षों से ऐसे ही है वार्ड में, और पिछले 15 वर्षों में कोई कार्य नगर निगम के द्वारा एक रुपये का भी कोई कार्य नहीं हुआ। लोग प्रयासरत रहे हैं, जैसा कि आप सामने ही देख रहे हैं, रोड हुआ, चाहे पानी की व्यवस्था, घर से पानी वेस्ट वाटर निकालने के लिए आप देखेंगे अगल बगल के प्लाटों में वेस्ट वाटर निकल रहा है, जलकुंभी तक जम गई है यहाँ पे। और बारिश होने के बाद में बिना कीचड़ पैर में लगे कोई निकल ही नहीं सकता है घर के बाहर कि आप जो है कि मेन रोड स्पोर्ट्स कॉलेज तक पहुँच जाएँ। और कई बार जो है कि बारहा जो है अपना नगर निगम में गए हम लोग, नगर निगम में नगर आयुक्त से मिला गया, महापौर साहब से मिला गया, सिर्फ और सिर्फ जो है आश्वासन के अलावा और कोई कार्य धरातल पर नहीं उपलब्ध हुआ। कई बार कोशिश करने के बाद में जो है कि IGIS वगैरह किया गया, फिर जो है कि मिलने के बाद जो है मिला गया तो एक चीज़ ये मिला कि दे दिया गया हम लोगों को कि वहाँ एक टी पॉइंट है आगे मेन सड़क से, जो सड़क लिंक रोड आ रही है, टी पॉइंट से कब्रिस्तान तक एक रोड जो है वो पास किया गया, जिसका आगणन धनांक 51,76,000 रुपये तैयार करके सूचीबद्ध कर लिया गया है।
इधर देखिए कैमरे। हाँ।
लिखा गया कि प्राथमिकता के आधार पर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी। तब से जो है कोई कार्रवाई नहीं हुआ, ना ही उसकी टेंडर की स्वीकृति हुई। संदर्भ संख्या भी है उसका, अधिशासी अभियंता का जो है ये सिग्नेचर है,
मतलब अग्रिम कार्रवाई सिर्फ कागज तक सीमित है।
खाली कागज़ तक सीमित है और कोई भी कार्य जो है हुआ ही नहीं अभी तक। और दूसरी चीज़, अहम चीज़ ये कि यहाँ के लोग जो है अंधेरे में हमेशा गिरते रहते हैं। कई बार हम लोग जो है कि अपने मोहल्ले के पार्षद जो हैं, उनके पार्षद प्रतिनिधि चंदू पासवान, उनसे मिले हम लोग, ये पता चला कि 51 लाख रुपए की समथिंग की धनराशि जो है पार्षदों को आवंटित की गई है। हमने पूछा कि भाई 51 लाख रुपए में से क्या खर्च करेंगे हमारे मोहल्ले के लिए, आप 50,000 रुपये कहीं कुछ खर्च कर दीजिए, लाइट ही लगवा दीजिए। उन्होंने हाँ हाँ कह करके जो है बस टाल दिया और कुछ नहीं किया।
और जैसे कि सभी लोग खड़े हैं यहाँ पे और सभी लोग जो है कि कोशिश करते हैं हमेशा कि संडे टू संडे या सैटरडे मिला जाए। तो जब बार बार हम लोग मिलने की कोशिश किए पार्षद से, तो पार्षद जो है अपना अब वो टाल मटोल करने लगे, कभी मुलाकात ही नहीं करते, घर पे जाने में मुलाकात भी नहीं होती है। तो इस तरह की स्थिति है।
अभी पिछले साल भी जो है, हाँ, पिछले साल भी हम लोग जब
आ रहे हैं, आप तक आएंगे और भी स्थानीय निवासी। जी बताएं।
मेरा नाम सुहेल अख्तर है।
दशहरे में
<clears throat> बड़े विडंबना का विषय है कि माननीय मुख्यमंत्री जी के विधानसभा क्षेत्र का ये एक हिस्सा है और उसके बावजूद विगत जो है 30 वर्षों से यहाँ पे विकास के नाम पर चाहे सड़क, नाली, पानी, लाइट, किसी भी प्रकार का कोई कार्य नहीं हुआ है। जल जमाव की स्थिति बनी रहती है, जल जमाव से जलजनित बीमारियां होती हैं, मच्छरों का प्रकोप यहाँ पे बढ़ा हुआ है और विशेष रूप से बरसात के दिनों में हर आदमी इसमें एक्सीडेंट्स होते रहते हैं और हर आदमी एक्सीडेंट का हिस्सा बन ही जाता है। चूँकि घर से निकलने के लिए, अपने कार्यस्थल तक जाने के लिए इसी सड़क से निकलना है, इसी सड़क से वापस आना है, तो ये समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है। इसको लेकर के हम लोगों ने काफ़ी प्रयास किया। माननीय नगर आयुक्त महोदय के यहाँ, माननीय सभासद महोदय के यहाँ, OSD, मुख्यमंत्री के OSD साहब के यहाँ, कमिश्नर साहब के यहाँ, लेकिन हर जगह सिर्फ आश्वासन के सिवा अभी तक कोई काम नहीं है।
महापौर पे भी हम लोग गए थे।
तो हम लोग तो यही चाहेंगे और फिर आग्रह करेंगे कि जहां gorakhpur में विकास का अनेकों अनेक काम चल रहा है, उसमें कहीं ना कहीं हमीदुल्ला नगर के वासियों के लिए भी मूलभूत सुविधाएं तो उपलब्ध कराई जाएं। धन्यवाद।
और भी स्थानीय एक दो लोग से बात कर लेते हैं। भैया यहीं के रहने वाले हैं, थोड़ा आगे आ जाइए। यहीं के रहने वाले हैं।
जी जी
समस्याएं बहुत कठिन है लग रहा है यहाँ पर तो।
जी जी, बहुत कई सालों से, 10-15 सालों से जब से सरकार बनी है इनकी, तब से यहाँ पे समस्याएं उससे पहले से भी थी, अभी भी है। और दिन प्रतिदिन कहीं ना कहीं दुर्घटनाएं होती रहती हैं। पहले की स्थिति में देखिए, जल जमाव में हमने तस्वीर ली है पहले की, जो इसमें है कैमरे में आप देख सकते हैं।
चलिए आप भेज दीजिएगा, लग जाएगा। हाँ
तो जो इसमें पहले जल जमाव थी, इससे कई दिक्कतें परेशानियाँ, लोग पानियों में कचड़ों में आते जाते थे, इससे बीमारियाँ भी ग्रसित थे लोग काफ़ी समय से। और यहाँ पे जितने बिजली के कार्य हुए, रोशनी से समस्याएं सब हम लोगों ने मिलजुल कर सहयोग से अपने लाइट और रोशनी की व्यवस्था की यहाँ पे। और यहाँ के रोड नालियों की अगर व्यवस्था सही सुचारू रूप से अगर हो जाए वार्ड संख्या 8 में तो अच्छा रहेगा।
अच्छा भैया, यहाँ से हैं, यहाँ से gorakhnath मंदिर की अगर हम एक बार बात कर लें तो लगभग कितनी दूरी होगी?
यही 5 किलोमीटर होगा, 5 किलोमीटर gorakhnath मंदिर है।
हाँ
और 6 किलोमीटर रेलवे स्टेशन gorakhpur पड़ता है।
फिर भी विकास से इतना दूर ये क्षेत्र।
तो विकास से हम लोग बहुत दूर हैं, जबकि हम लोगों के आगे के सारे एरिए जो हैं बहुत विकास से आगे हैं। हम लोग तो बस ये दुआ करते हैं बरसात में कि पानी बरसे ना यहाँ पे, क्योंकि बारिश हो जाती है तो फिर पता चलता ना हम लोग कोई काम करने जा पाते हैं ना कुछ, चूँकि पानी का जमा हो जाता है, मिट्टी चिकनी है, गिरने का डर, गाड़ी भी नहीं चल पाती है, सारी चीज़ें बहुत सारी असुविधा का जो है हम लोग।
अच्छा, नगर निगम के तरफ पास जब आप लोग जाते हैं तो वहाँ से अभी फ़िलहाल कुछ कहा जा रहा है कि हाँ कब तक रोड या फिर कुछ नाली या कुछ?
उन्होंने तो अपनी आश्वासन दिया हम लोगों की, क्या नाम है, जो आपने देखा ही है कि एप्लीकेशन भी है उनको, उसको ले लेते हैं, मगर उसके बाद भी अभी तक की कोई भी कार्रवाई नहीं है। ये तकरीबन हम लोग 3 साल से हम लोग ये सब कर रहे हैं, मगर अभी तक की कुछ भी नहीं आया।
तो ये जगह है gorakhpur और वार्ड संख्या 8 और 54, ये दो वार्ड्स के इर्द गिर्द हैं और ये दोनों वार्ड में स्थिति लगातार लोग जो स्थानीय बता रहे हैं कि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो पिछले कई दशकों से अगर हम बात कर ले तो यहाँ कोई विकास ही नहीं हुआ। और रोड भी दिखा लीजिए, रोड ऐसी रोड है कि रोड कहने लायक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एक आने जाने का जरिया इन्होंने बना रखा है। फिलहाल ये uttar pradesh के मुख्यमंत्री gorakhpur नगर निगम प्रशासन से ये चाहते हैं कि यहाँ पर भी एक बार विकास की धाराएं बहती हुई नजर आए और कहीं ना कहीं जो विकास से अछूते ये लोग हैं, ये चाहते हैं कि यहाँ पर विकास की भी एक तरीके से तस्वीर देखने को मिले।